अगर आप एक वर्किंग प्रोफेशनल हो या कहीं पर जॉब कर रहे हो तो कोई ना कोई पॉइंट में आप तो यह सोचे ही होगे कि मुझे मेरा पैसन को भी फॉलोग करना है कुछ चीजे हैं जो आपको कंसिडर कर लेना चाहिए बट बीफोर याट हम जान लेते हैं कि एक जॉब करने वाला क्या कैसे सिचेशन हो सकता है कि वह जहां सोचता है कि अभी मेरा पैसन को मुझे फॉलोग करना है वैसे तो बहुत सारे रिजन से बट मैंनली में तीन रिजन बताता हूँ में में जो रिजन है क्यों वह सुचता है कि मुझे अभी मेरा पैसन फॉलो करना है तो फॉर्स्ट रिजन की यार मेरे बॉस बार-बार कॉल करके मुझे परिसान कर देता और यह जॉब से तो मुझे मतलब तंग आ चुका हूँ मैं अभी मुझे लाइब में कुछ शुरू करना चाहिए तो ऐसा सीचेशन में बता दो जहां पर आपको कुछ शुरुआत करना चाहिए उसके लिए अगर आप जो जौब छोड़के आपको पैसन को फॉलो करते हो तो यू डेफिनाटली फेल क्योंकि आपके पास आईडिया ही कुछ है नहीं बस आप एक स्क्यूज के तरह आप जौब छोड़के आपके पैसन को फॉलो करना चाहते हो तो अहां पर तो आप और भी परेशान हो जाओगे मैं यहां पर यह सब्सक्राइब कि आप उसी जौब में रहे अगर आपके पास कुछ प्लान से देन यू कैन थिंग अबाउट यून फॉल में बता दू अगर ऐसा situation में आप जौब के साथ वह चीज को मैनेज कर पा रहे हो देन आप जौब भी करो वह चीज को करो तब आपको जौब छोड़के आपके पैसन को फॉलो करना चाहिए जब आप एनफ कंफिडेंस हो जाओ कि आप जो जौब कर रहे हो उससे ज्यादा पैसा आपको वह आपके पैसन में मिल रहा है या साटिस्पेक्शन ज्यादा उसमें मिल रहा है तब आप स्वीच करने के लिए सोच सकते हो फिल डाट टाइम आप जौब भी करो उसके साथ आपके पैसन को भी करते रहो फ़र जो सिच्वेशन यह है कि यार मुझे ऐसा फी बाट करने से पहले पैसन को सुरु करने से पहले क्या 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 चीज को आपको कंसिडर कर लेना चाहिए तो फर्स्ट पॉइंट इस की जो काम आप करने जा रहे हो कि उसको आप मनिटाइज कर पाओगे या नहीं मनिटाइज मतलब यह होता है कि आप जो काम करने के लिए सोच रहे हो वहां से पैसा आएगा की नहीं उसका मार्केट में डिमांड है की नहीं लोगों का उस product या service का need है कि नहीं वो पहले आपको evaluate करना पड़ेगा because at the end of the day आप पैसन को follow कर रहे या job कर आपको पैसा चाहिए चाहिए अगर आप जो काम कर रहे हो उससे पैसा ही नहीं मिल रहा है तो कोई बतलब नहीं बनता है कि उस पैसन को follow करनेगा second point is that कि आप job छोड़ने से पहले आप यह decide कर लो कि आप जो काम के लिए job छोड़ रहे हो उसको कितने टाइम में आपको आचिव कर लेना है एक minimum target set कर लेना कि यह level तक मुझे इतना time में पहुंचना है for example यह time तक मुझे एक साल में पहुंचना है तो यह पहले mindset करना पड़ेगा कि कितने time में वह चीज को आप अचीव करना सहते हो according to that आपको आपके financial condition भी plan करना पड़े है because आप job छोड़ दिये मतलब उसके बाद आपके पास कोई financial source नहीं रहेगा कहीं से भी earning source नहीं रहेगा so passion को follow करने के साथ जब तक आपको passion में success नहीं मिल जाता है तब तक आपको sustain भी करना है आपके घर चलाना है so make sure that आप उस time तक आप financial planning सही से कर लो so that उतना time आप सही से sustain कर पाऊ Orthodox इसरा पॉइंट यह है कि आप जब full time आपके passion को follow करने से पहले यह थोड़ा सोच ले न कि क्या आप job के साथ साथ आप जो passion को follow कर रहे हो वह एक ही साथ हो सकता है क्या अगर हो सकता है तो आप job के साथ आपको passion को follow कर तब उससे पहले आप जो काम करना चाहते हो उसके बारे मार्केट के नीड देखना पड़ेगा, आपको प्लान करना पड़ेगा, जब आपके पूरी प्लानिंग हो जाए, आपके पास एक प्लान सेट हो, तब आप जॉब कुईट करो, यह सबसे बेस्ट तरीका होगा, अगर मैं मेरा बात करो, तो मुझे मेरा जॉब भी बहुत पसंद है, और उसके साथ मुझे वीडियो बनाना बहुत अच्छा लगता है, इसके लिए मुझे जॉब छोड़ने का ज़रुत है, नहीं, मैं दोनों चीज मैनेज कर सकता हूँ, मैं मेरा जॉब भी कर रहा हूँ, उसक कुछ चीज को लिए रियली पैसिनर्ट हो, जब तक वो काम करेंगे नहीं, हमको पता नहीं चलेगा कि उसमें मज़ा आ रहा है कि नहीं आ रहा है, I'm satisfied or not, तो यह सब चीज काम करने के बाद पता चलता है, so go for it, plan well and go for it, so until then, bye bye, take care. झाल